नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ और आप देख रहे हो SS Crick Fantasy. यहाँ पर मैं आपको मैच से रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने की पूरा कोशिश करूंगा, जिसके मदद से आप एक बेहतरीन फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाने में कामयाब होंगे। After toss, pitch report, playing eleven, कुछ फर्दर अपडेट, ये सभी मैं आपको telegram channel पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसके अलावा स्मॉल लीग का टीम एंड कौन सा प्लेयर आज आपका ट्रम्पी हो सकता है, ये सभी मैं आपको telegram channel पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसीलिए telegram channel के साथ जुड़ना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप लिंक के थ्रू हमारे साथ telegram channel से जुड़ सकते हो। शुरुआत करते हैं बांग्लादेश और आयरलैंड के बीच में पहला ओडीआई मैच जो खेला जाने वाला है 18 मार्च एक बजकर तीस मिनट पर। कहाँ पर? Sylhet international cricket stadium, Sylhet, Bangladesh पर। आप देख लेते हैं पिच रिपोर्ट। सिलेट का जो पिच रहता है ना, वो मतलब वुमेन्स का जो मैच हुआ था पिछले, वहाँ पर थोड़ा स्लो विकेट देखने को मिला, लेकिन इस मैच पे आपको फ्लैट सरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर स्कोरिंग ट्रैक आपको देखने को मिल जाएगा। स्कोरिंग ट्रैक क्यों देखने को मिल जाएगा इस मैच पे, इसके पीछे एक रीज़न है। एक तो हो गया आयरलैंड का जो टीम है वो उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम नहीं है, वो बांग्लादेश को हराने नहीं वाला है। बांग्लादेश को हालांकि क्रिकेट अनप्रेडिक्टेबल गेम है, हालांकि बांग्लादेश थोड़ा स्ट्रॉन्ग टीम है एज़ कंपेयर टू आयरलैंड। और दूसरी बात क्या है, बांग्लादेश जब एवे कंडीशन पर खेलने जाता है, जैसे कि इंग्लैंड हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, वहाँ पर बांग्लादेश का जो बैट्समैन है उन लोगों को स्कोरिंग ट्रैक का सामना करना पड़ता है। तब बांग्लादेश का बैट्समैन को थोड़ा दिक्कत का सामना करना पड़ता है। इसलिए बांग्लादेश चाहे इस मैच में थोड़ा स्कोरिंग विकेट मतलब स्कोरिंग ट्रैक बनाने की कोशिश करने वाला है। फिलहाल बांग्लादेश में थोड़ा स्पिन बॉलर हमेशा इंपॉर्टेंट रह, रहने वाला है, इसलिए इस मैच में भी आपको स्पिन देखने को मिलेगा। So moral of the story क्या हुआ स्पीच से रिलेटेड, आप ज़्यादा से ज़्यादा टीम में बांग्लादेश की तरफ से बैट्समैन को पिक करना और स्पिनर को पिक करना, क्योंकि बांग्लादेश में स्पिनर हमेशा ही इंपॉर्टेंट रहता है। इस वेन्यू के ऊपर पिछले चार ओडीआई मैच का कुछ स्टैट हम देख लेते हैं। पिछले चार मैच में बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम ने तीन मैच और बैटिंग सेकंड करते हुए टीम ने एक मैच ओन किया है। बैटिंग फर्स्ट एवरेज स्कोर 291 है और बांग्लादेश का ही हाईएस्ट स्कोर था 322 और जिम्बाब्वे का 152। स्कोरिंग पैटर्न आप देख लीजिए, 200 के बिलो एक वन बार और 200 मतलब 300 के अबव थ्री टाइम्स रन हुआ है। इसीलिए मैं आपको बोल रहा था यहाँ पर आपको थोड़ा स्कोर देखने को मिलेगा। 280 प्लस आप स्कोरिंग एवरेज को मान के चल सकते हो जब बांग्लादेश का टीम पहले बैटिंग करे। आयरलैंड का टीम अगर पहले बैटिंग करे तब भी आपको 250 या 220 तक आपको स्कोर देखने को मिल जाएगा। 2020 में जिम्बाब्वे और बांग्लादेश के बीच में तीन ओडीआई मैच खेला जा चुका था, जिसमें से कुछ कुछ स्कोर कार्ड आप देख सकते हो। इससे पिच से रिलेटेड आपको थोड़ा और करीब से जानकारी मिल जाएगा। बांग्लादेश ने पहले बैटिंग करते हुए ने 322 किया था और जिम्बाब्वे ने 218 किया था।
फिर सेकेंड मैच में 322 बांग्लादेश ने किया था और जिम्बाब्वे ने 318 किया था। फिर बांग्लादेश ने 321 किया था और 152। मतलब यहाँ पर आपको एक कॉमन चीज़ देखने को मिले जा मिल जाएगा इस सीरीज़ और और ये जो बांग्लादेश जिम्बाब्वे सीरीज़ हुआ था उस सीरीज़ और बांग्लादेश आयरलैंड सीरीज़ में एक कॉमन चीज़ आपको देखने को मिल जाएगा। एक तो जिम्बाब्वे जैसा टीम है, उस तरीके का टीम आयरलैंड है और उस तरीके का पिच अभी भी बांग्लादेश तैयार करने वाला है। तो आप बांग्लादेश अगर पहले बैटिंग करें तब आपको 300 मतलब स्कोर देखने को मिल जाएगा। और जब जिम्बाब्वे मतलब आयरलैंड भी जब बैटिंग करने आएगा ना तब भी आपको स्कोर थोड़ा 250 प्लस आपको देखने को मिल जाएगा। आप देख लेते हैं बांग्लादेश की possible playing eleven with player का recent form with head to head record, venue record, मतलब सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। वीडियो पूरा देखिएगा, प्लेयर से रिलेटेड सब कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तामिम इकबाल के साथ लिटन दास को आपको ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। तामिम इकबाल का ये रिसेंट फॉर्म है, ये इंग्लैंड के खिलाफ जो मैच हुआ था वहाँ पर उसका रिसेंट फॉर्म है। हेड टू हेड में मतलब जब तामिम इकबाल जिम्बाब्वे के खिलाफ खेलते हैं तब 10 मैच में 508 रन किया है और 56 की एवरेज है। और इस वेन्यू के ऊपर देखिए, मतलब इस पिच के ऊपर 4 मैच में 391 रन और 195 एवरेज है, मतलब बहुत ही शानदार रिकॉर्ड है इस वेन्यू के ऊपर। उसके बाद लिटन दास है, लिटन दास का भी फॉर्म काफ़ी शानदार है। पिछले इंग्लैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी मैच में 73 रन कर दिया था, लेकिन ओडीआई में फ्लॉप हो गया था। लेकिन इस मैच पे आपको लिटन दास से मतलब ज़रूर स्कोर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद नजमुल हसन शांटो है, सांटो का ये रिसेंट फॉर्म है, आप जाओ तो देख सकते हो, काफ़ी शानदार फॉर्म है। नंबर चार पर तौहीदुल हृदय मिल जाएगा आपको देखने को। तौहीदुल हृदय का ये कुछ फॉर्म ठीक ठाक नहीं है, आप चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो। नंबर पाँच पर मुशफिकुर रहीम है, मुशफिकुर रहीम का ये रिसेंट फॉर्म है, हेड टू हेड में भी ठीक ठाक फॉर्म है, मतलब 25 की एवरेज है। इस वेन्यू के ऊपर 45 एवरेज है, आप चाहो तो इस मैच में मुशफिकुर रहीम को ट्राई कर सकते हो। उसके बाद साकिबुल हसन है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकता है, मास्टर पिक होगा खास करके स्मॉल लीग में। नंबर सात पर आफिफ हुसैन है, आफिफ हुसैन का ये रिकॉर्ड है, आप चाहो तो देख सकते हो। मेहदी हसन मिराज है नंबर एट पर, बैटिंग बॉलिंग दोनों से ही आपको पॉइंट दे सकता है। और इस पिच के ऊपर रिकॉर्ड देख लीजिए, इस वेन्यू के ऊपर चार मैच में बॉलिंग करते हुए सात विकेट चटका दिया था, मतलब इस वेन्यू के ऊपर स्पिन होता है आपको, इसीलिए मैं आपको बोल रहा था इस वेन्यू के मतलब इस पिच के ऊपर भी आपको स्पिन देखने को मिल जाएगा। तस्कीन अहमद है, तस्कीन अहमद का ये रिसेंट फॉर्म है, आप चाहो तो देख सकते हो, काफ़ी शानदार फॉर्म है। उसके बाद मुस्ताफिजुर रहमान है, मुस्ताफिजुर रहमान का फॉर्म कुछ ठीक ठाक नहीं है, मतलब एवरेज है। हसन महमूद है, हसन महमूद का फॉर्म काफ़ी शानदार है और बहुत ही टैलेंटेड प्लेयर है। आप टीम में हसन महमूद को ज़रूर ट्राई करना। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो बांग्लादेश की तरफ से मुस्ताफिजुर रहमान के साथ तास्किन अहमद को देखने को मिल मिल जाएगा और डेथ में तास्किन अहमद के साथ मुस्ताफिजुर रहमान और हसन महमूद भी आ सकता है। बेंच पर कुछ प्लेयर है जैसे आशिर अली चौधरी है, इसका ये सब का स्टैट आप देख सकते हो, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, बहुत ही कम में आएगा आपका। शरीफुल इस्लाम है, अगर शरीफुल इस्लाम खेलते हैं तो आप टीम में ट्राई कर सकते हो, फॉर्म ठीक ठाक है। जाकिर हुसैन है जो अंडर नाइनटीन में जो कैप्टन था, बांग्लादेश की तरफ से। आप देख लेते हैं आयरलैंड की play with recent form, head to head record, venue record, सब कुछ। पॉल स्टिर्लिंग के साथ आपको स्टीफन धोनी को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। स्टिर्लिंग का ये फॉर्म है, आप चाहो तो देख सकते हो, ठीक ठाक फॉर्म है, हिट और मिस टाइप का प्लेयर है। अगर टिक गया तो आपको बहुत ही लंबा स्कोर करके देगा। अगर पिच थोड़ा, पिच से थोड़ा एडवांटेज मिलेगा, मतलब थोड़ा बैटिंग ट्रैक अगर होता है तब पॉल स्टिर्लिंग से आप बहुत ही ज़्यादा स्कोर आपको देखने को मिल जाएगा। स्टीफन धोनी है, स्टीफन धोनी का रिसेंट फॉर्म है, ठीक ठाक फॉर्म है, कुछ खास नहीं है। उसके बाद बेलवेरिनी है, बेलवेरिनी का ये फॉर्म है, कैप्टन है आयरलैंड की तरफ से, आप चाहो तो देख सकते हो। हैरी टेक्टर है, यंगस्टर है, फॉर्म ठीक ठाक है, कुछ खास नहीं है, लेकिन ओडीआई में इसका फॉर्म मतलब ज़बरदस्त रहता है, आप वो टीम में ज़रूर प्रेफर कर सकते हो। उसके बाद ड्रॉकले है, ड्रॉकले का ये फॉर्म है, कुछ बार बॉलिंग में मतलब बॉलिंग से भी आपको कुछ पॉइंट दे सकते हैं। कुत्तीस कंपेयर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकते हैं, टीम में चाहो तो आप ट्राई कर सकते हो। उसके बाद टकर है, टकर हालांकि टकर टी ट्वेंटी टी ट्वेंटी में उतना ज़्यादा मतलब रिलायबल बैट्समैन नहीं रहता है, लेकिन ओडीआई में आपको ठीक ठाक स्कोर करके दे सकते हैं और विकेट कीपिंग सेक्शन से भी आपको कुछ पॉइंट दे सकते हैं। उसके बाद मार्क कदीर है, विकेट टेकिंग बॉलर है, हर मैच में विकेट मतलब चटकाता है। टी ट्वेंटी में तो बहुत ही दबदबा रहता है इसका, लेकिन ओडीआई में भी आपको ये विकेट चटकाते हुए देखने को मिल जाएगा। उसके बाद मैकब्रेन है, मैकब्रेन का ये रिसेंट फॉर्म है, कुछ मतलब कुछ मैच में विकेट लेस गया था, आप चाहो तो देख सकते हो। उसके बाद बेरी मैकुर्थी आ सकता है, बैटिंग मतलब बॉलिंग के साथ साथ बैटिंग में भी आपको कुछ रन। उसके बाद गरहम ह्यूम है, आप उसका फॉर्म देख सकते हो, रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है, मतलब दो विकेट तीन विकेट करके विकेट चटका है। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो आयरलैंड की तरफ से मार्क कदीर के साथ आपको बेरी मैकुर्थी को ओपनिंग मतलब पावर प्ले में बॉलिंग करते हुए देखने को मिलेगा। डेथ में बेरी मैकुर्थी के साथ मार्क कदीर और एंड्रे मैकब्रेन में भी आ सकते हैं। बेंच पर कुछ प्लेयर है, जैसे डिलानी अगर खेलते हैं तो आपके लिए मस्ट पिक होने वाला है। ये बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकते हैं, ये एक कंप्लीट ऑलराउंडर है, टीम में ज़रूर ट्राई करना। उसके बाद हैंड है, ये कुछ प्लेयर है, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। आप देख लेते हैं Dream11 team. Wicket keeper section से मुशफिकुर रहीम मिल जाएगा और लिटोन दास मिल जाएगा। फिलहाल इन दोनों को ही इस मैच में पिक करना। आप चाहो तो मुशफिकुर रहीम को ड्रॉप कर सकते हो, टकर को आप चाहो तो ले सकते हो मुशफिकुर रहीम की जगह। फिलहाल मैं रहीम के साथ ही जा रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन से स्ट्रिलिंग और हैरी टेक्टर, इन दोनों में से फिलहाल किसी एक को पिक करना। फिर इस मैच में मैं स्ट्रिलिंग को ट्राई करने वाला हूँ क्योंकि ये थोड़ा बैटिंग ट्रैक होने वाला है और बैटिंग ट्रैक में स्ट्रिलिंग आपको अच्छा खासा स्कोरिंग करते हुए मतलब करके दे सकता है। बेलबेरिनी है, बेलबेरिनी को आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। तामीम इकबाल मास्टर पिक होने वाला है इस खास करके इस मैच में इस टीम के खिलाफ, और इस वेन्यू के ऊपर तामीम इकबाल का रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है। नजमुल हसन शांटो है, आप चाहो तो टीम में ट्राई कर सकते हो। ड्रॉकले को फिका फिलहाल ड्रॉकले को फिलहाल ग्रैंड लीग में ट्राई करना, आफिफ हुसैन को ग्रैंड लीग में ट्राई करना कुछ कंडीशन के वाइज।
ऑलराउंडर सेक्शन से साकिबुल हसन मिल, मिल जाएगा, एक मास्टर पिक होने वाला है। कुर्तिस कंपायर को आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। अगर डिलानी खेलते हैं तो ये मास्टर पिक होने वाला है, इसका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ही कम है और ये आपका गेम चेंजर हो सकता है। फिलहाल मैं मेहदी हसन मिराज के साथ जा रहा हूँ। बॉलिंग सेक्शन से मुस्ताफिजुर रहमान है। अगर बांग्लादेश की टीम पहले बॉलिंग करे तब मुस्ताफिजुर रहमान को ज़रूर ट्राई करना। तस्कीन अहमद इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। मार्कादीन बहुत ही विकेट टेकिंग नेचर की एक बॉलर है और बॉलिंग के साथ साथ दस बारह बीस आपको बैटिंग में भी कुछ योगदान दे सकते हैं। इबादत हुसैन अगर खेलते हैं तो मास्टर पिक होगा और शरीफुल इस्लाम का भी फॉर्म ठीक ठाक है। हसन महमूद बहुत ही मतलब टैलेंटेड बॉलर है, टीम में ज़रूर ट्राई करना। और इलेवन प्लेयर आप कुर्तिस कंपेयर और डिलानी, इन दोनों में से किसी एक को पिक करना। फिलहाल मैं कुर्तिस कंपेयर को पिक करता हूँ। अगर डिलानी खेलते हैं तो मैं डिलानी के साथ ही जाने वाला हूँ। कैप्टन वाइस कैप्टन की अगर बात करें तो तामिम इकबाल, साकिबुल हसन, मेहदी हसन मिराज और लिटन दास, ये चारों बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन की ऑप्शन होने वाला है। ग्रैंड लीग में मतलब तामिम इकबाल को ज़रूर कैप्टन करना, आप चाहो तो स्मॉल लीग में भी कर सकते हो। इस मैच पे आपको तामिम इकबाल से बहुत ही स्कोर देखने को मिल जाएगा। वीडियो अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।